ये
ये थैंक यू किस लिए बोल रहा है?
आप बिस्किट बना रहे हो।
बिस्किट बना रहे हैं इसलिए थैंक यू. हाँ चलो जल्दी नीचे खेल के आओ, तब तक हम बना के रखते हैं। Hi everyone, welcome back to the channel. कैसे आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो अभी मैं बनाने जा रही हूँ बिस्किट, और ये बिस्किट बनाएंगे आटे से। और आज डिमांड आई थी बेटे की कि मम्मा आप आटे का बिस्किट बना के दो। तो मैंने उसको बोला था मैं शाम को बना के दूंगी। तो अभी उसको ध्यान था कि मम्मा ने शाम के लिए बोला है, अभी मुझे बार बार आके बोल रहा है मम्मा बिस्किट बना कि नहीं। तो मैंने अपना काम छोड़ा है और इधर उसके लिए प्रिपरेशन तैयार करके रखी।
तो ये बिस्किट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी भर के घी, और जिस कटोरी से घी लिया है ना उसी कटोरी से हमें एक कटोरी भर के शुगर पाउडर डालना है और उसको इस तरह से विस्कर से ना हमें अच्छे से विस्क कर लेना है ताकि जो हमारा मिक्सचर है ना एकदम फ्लफ़ी हो जाए। तो इस तरह से यहाँ पर हमें अच्छे से मिक्स करना है। और जिस कटोरी से मैंने शुगर और घी लिया है ना, सेम कटोरी से हमें आटा भी लेना है। आप आटे की जगह मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर आटे का यूज़ किया है क्योंकि आटा थोड़ा सा अच्छा होता है डाइजेशन के लिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया है थोड़ा सा सौंफ और थोड़ा सा इलायची दरदरा कूटा हुआ, उससे बिस्किट का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर यहाँ पर दो कटोरी भर के मैंने डाला है गेहूँ का आटा और उसको इस तरह से हमें स्ट्रेन आउट कर लेना है ताकि कोई भी अगर पार्टिकल है तो वो इसमें छन जाएगा। उसके बाद एक कटोरी भर के डाला है बेसन और आधी कटोरी हम डालेंगे उसमें सूजी। तो यहाँ पर हमें बारीक वाला सूजी यूज़ करना है। उसके बाद यहाँ पर मैंने डाल दिया है एक चम्मच भर के बेकिंग पाउडर और एक चौथाई चम्मच भर के डाला है बेकिंग सोडा, साथ ही साथ उसमें डाला थोड़ा सा पिंच भर नमक और उसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस तरह से हमें पहले स्पून की सहायता से अच्छे से मिक्स करना है, उसके बाद फिर हमें हाथों से अच्छे से मिक्स करके गरम दूध के साथ थोड़ा सा सॉफ्ट सॉफ्ट डो लगाना है। तो यहाँ पर मैंने उसको अच्छे से हाथ से मिक्स कर लिया है और उसके बाद थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना मिल्क ले लेंगे और इस तरह से इसका आटा एक डो बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा यहाँ पर बिस्किट का आटा एकदम बन के तैयार हो गया है। अभी हमें इस तरह के बिस्किट बनाना है। अगर आप चाहे तो इसका सिलेंड्रिकल मतलब रोल बना के उसको कट करके भी बना सकते हैं रेक्टेंगल शेप में, बट मैंने यहाँ पर ना इस तरह से गोल गोल बिस्किट बनाए थे और सेम साइज़ के आपको इस तरह से बिस्किट बना लेना है। और ये वाले बिस्किट सच में इतने अच्छे बने थे ना यार, मैंने पहली बार भी बनाए थे और पहली बार भी अच्छा बना था, टेस्ट भी अच्छा था, इसीलिए सोचा यार इस बार फिर से बना के देती हूँ मैं बच्चों को। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से सारे ही बिस्किट बना लिए हैं। और ये वाले बिस्किट ना मैं आज इडली ओवन में कुक करने वाली हूँ। इडली ओवन में भी बहुत अच्छे से कुक होता है, बट थोड़ा सा टाइम लगता है, इसको forty five to one hour लग जाता है। तो इस तरह से देखो यहाँ पर मैंने इडली का स्टैंड ले लिया है और उसमें डाल लेंगे नमक। अब इसको गर्म होने के लिए तीन से चार मिनट रख देंगे, गर्म हो जाएगा। तब तक यहाँ पर हम अपने बिस्किट को सेट कर लेते। तो यहाँ पर मैंने इसमें लगाया है पिस्ता। कोई भी ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद का लगा सकते हो। मैंने यहाँ पर पिस्ता लगाया है, तो आप चाहे तो यहाँ पर बादाम या काजू भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से देखो बिस्किट कितने सुंदर दिख रहे हैं ना।
और इसमें थोड़ा थोड़ा सा क्रैक्स आएगा क्योंकि इसमें ना घी ज़्यादा डला है ना तो ज़्यादा घी की वजह से क्रैक्स आते ही है। तो यहाँ पर अभी मैंने ना इडली ओवन की जो जितनी भी प्लेट्स थी ना, मेरे पास सिक्स प्लेट वाला स्टैंड है तो मैंने सारी प्लेट निकाल ली है क्योंकि मुझे सारी प्लेट्स ही लग जाएगी बिस्किट रखने के लिए। तो यहाँ पर टोटल मेरे ट्वेंटी फोर बिस्किट बन के तैयार हुए थे तो छः प्लेट में आराम से ट्वेंटी फोर बिस्किट आ जाएँगे। तो इस तरह से आपको सारी प्लेट में घी या ऑयल से ग्रीस कर लेना है, उसके बाद ही हम इस तरह से बिस्किट रखेंगे ताकि जो हमारे बिस्किट है ना, कुक होने के बाद एकदम अच्छे से निकल के आ जाएँगे। तो इस तरह से देखो यहाँ पर मेरा पूरा स्टैंड बिस्किट का बन के तैयार हो गया है। अभी क्या करेंगे इसको जो हमने नमक गर्म होने के लिए इडली ओवन रखा है ना, इसमें हम डाल देंगे और इसको 45 से 50 मिनट के लिए कुक होने के लिए रखेंगे। और ये प्रोसेस अच्छा है ना, जब तक इधर कुक होगा हम दूसरा काम भी कर सकते हैं, आधे घंटे में हमारा बहुत सारा काम निपट जाता है ना। तो आप इस तरह से बिस्किट बनाने के लिए रख दो और बहुत सारा काम भी साइड साइड में निपटा सकते हैं। तो यहाँ पर देखो अभी ना इसको हो गया था, फोर्टी मिनट हो गया था, तो सोचा मैं इसको निकाल के देखती हूँ। तो इसमें जो ऊपर ऊपर वाले बिस्किट थे ना, मतलब ऊपर वाली प्लेट्स के बिस्किट थोड़े से सॉफ्ट रह गए थे, लेकिन जो नीचे की चार प्लेट के बिस्किट थे ना, वो एकदम अच्छे से बन के तैयार हुए थे। तो यहाँ पर मैंने चारों प्लेट के बिस्किट अलग निकाल लिए हैं और जो दो प्लेट के बचे हैं ना, उनको ट्रांसफ़र कर लिया है फिर से, ताकि इसको फिर से उसको थोड़ा सा कुक होने के लिए रखूँगी। तो यहाँ पर मैंने चारों प्लेट के बिस्किट निकाल लिए हैं इस तरह, और देखो कितने अच्छे से बन के तैयार हुए हैं ना, और सब में क्रैक्स बहुत अच्छे आए हैं और अच्छे से कुक हुए थे। तो इस तरह के बिस्किट सच में बहुत ही टेस्टी बनते हैं और घर की चीज़ें रहती है तो हेल्दी तो होते ही है। इस तरह से देखो कितना अच्छे से यहाँ पर बन गया है ना बिस्किट।
तो यहाँ पर सबसे ऊपर वाली जो टॉप प्लेट है ना, उसके बिस्किट अच्छे से कुक नहीं हुए हैं, तो उसको सबसे नीचे वाले जो बेसमेंट वाला जो प्लेट है ना, उसके नी ऊपर लगाऊँगी ताकि हमारा जो ये वाला बिस्किट है ना अच्छे से कुक हो जाएगा। तो ये दोनों ही प्लेट के बिस्किट जो टॉप ऊपर वाली थी ना, दोनों के अच्छे से नहीं कुक हुए थे, तो इसको फिर से 10 से 15 मिनट के लिए बैक होने के लिए यहाँ पर रख देंगे। और इन चार प्लेट के बिस्किट तो बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हुए थे। देखो नीचे भी एकदम बहुत क्रिस्पी, क्या बोल सकते हैं ना, क्रंची टाइप से। तो इस तरह देखो मैंने इसको तोड़ के भी दिखाया है, बहुत अच्छे से अंदर तक कुक हो गया है। और ये वाला बिस्किट देखो, देखो कितना प्यारा कलर आया है ना नीचे से। तो ये चार प्लेट के बिस्किट मैं अभी एक अलग प्लेट में निकाल के रख लूँगी और वो जब तक हमारे बिस्किट दस मिनट के लिए कुक होंगे तब तक इधर दूसरा काम निपटाती हूँ। तो इस तरह के बिस्किट ना आप पंद्रह से बीस दिन तक भी रखे रखोगे ना, कुछ भी नहीं होगा और बहुत ही क्रंची बना रहेगा, टेस्टी बिस्किट बनता है। तो ये वाला बिस्किट आप एक बार घर में ज़रूर ट्राई करना।
अभी फिर से दस मिनट हो गया था जो दो प्लेट के बिस्किट थे ना उसको बेक होने के लिए और अभी दस मिनट में देखो इनमें कितना अच्छा सा कलर आया है और एकदम क्रैक्स भी आ गए, इसका मतलब हमारे बिस्किट बन के तैयार हो गए हैं। तो इस तरह से यहाँ पर ये आठ बिस्किट भी मैंने यहाँ पर बेक करके लिए हैं और बहुत ही अच्छे से बिस्किट बन के तैयार हुए थे। देखो कितने प्यारे लग रहे हैं ना।
दिया।
अच्छा खा के बताओ ना टेस्ट करके बताओ कैसा बना है।
मैंने क्लैप करके बता दिया।
अभी टेस्ट करो टेस्ट तो ऑलरेडी हो गया है।
ठीक है
<laughs> ऐसे करके दिखा। कैसा बना है?
बहुत टेस्टी है क्रंची एकदम।
सामने आना।
देखो अंदर से।
हाँ टेस्टी लग रहा है मम्मा ने भी टेस्ट किया है। तो सच में बहुत टेस्टी बना है। और आई फ्रेंड्स को बोल दो जल्दी से। उप्स।
Thanks like subscribe.
अरे पहले खा ले।
और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, पेज पे नए हो तो पेज को फॉलो करना, यूट्यूब चैनल पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।